आज बच्चों की बड़ी ही जिद थी कि गेहूं के आटे के बिस्किट बनाएं, तो मैंने क्या किया, यहाँ पर उनके लिए बिना चीनी के ही मतलब बिस्किट बना दिया। तो आप भी इस बिस्किट को ट्राई कर सकते हैं, खाने में बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार ये बिस्किट बनके तैयार होते हैं। सबसे अच्छी बात है ये बिना चीनी के बन जाते हैं, तो डायबिटीज़ जिसे है वो भी इसे खा सकते हैं। तो देखिए एकदम क्रिस्पी बढ़िया हमारी बिस्किट बनके तैयार हुई हैं। और यहाँ पे मैंने पुए बनाए हैं जिसे हम मीठे पुए कहते हैं और ये दही से खाए जाते हैं। तो ये दोनों ही वीडियो आज हम बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे एक कप मैंने गेहूं का आटा लिया, एक कप इसमें मतलब एक चम्मच मैंने यहाँ पे सफ़ेद तिल डाला और एक बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे रिफाइंड तेल डाला। अब इसे ऐसे लड्डू के जैसे मैंने बांध के देखा तो ये बढ़िया तरीके से बंध रहा था। यहाँ पे गुड़ को मैंने क्या किया, पानी में डालकर छोड़ दिया 10 से 20 मिनट के लिए, तो ये अच्छे से घुल गया। इसी से एक डो लगाकर हम तैयार करेंगे जिससे हमारी बिस्किट बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होगी। और ये बिना चीनी के हैं, ये गुड़ से हैं, तो बड़ी ही सौंधी सौंधी बढ़िया बनती है। आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। और इसके लिए हमें डो भी बहुत ही टाइट सा लगाना है, ऐसा नहीं है कि बहुत सॉफ्ट डो लगाना है, जैसे पूड़ी वगैरह बनाते हैं ना तब लगा लेते हैं, तो वैसा ही डो मैंने लगाकर तैयार कर लिया है। और यहाँ पे देखें अब क्या करेंगे, इसे हाथों से अच्छे से मसल लेंगे क्योंकि ये डो है ना बहुत ज़्यादा फटता है, ये ऐसे ही डो रहता है। ये हमेशा जब भी कभी आप बिस्किट बनाएंगे तो इसी तरह से फटेगा। तो हम इसे हाथों से इस तरह से एक सा करते जाएंगे और इसे बेल कर तैयार करेंगे। इसे हम बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे, बढ़िया क्रिस्पी आपके बिस्किट बन जाएंगे। अब मैंने बिस्किट बनाना शुरू किया और बच्चे बोले मम्मी कितना टाइम लगता है, तो मैंने कहा ये गरम गरम में तो बहुत ही सॉफ्ट रहते हैं, इनको बढ़िया तरीके से जब हम छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए तभी ये बढ़िया क्रिस्पी होते हैं। तो बस इंतज़ार करो बिस्किट का। और मैंने जल्दी से क्या किया, यहाँ पर तुरंत इसको काट दिया। तो मैंने इसे मतलब सैंडविच वाला शेप दिया, तो पहले मैंने इसे चौकुर काट लिया कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर देखें चौकुर काटने के बाद इस तरह की बिस्किट मैंने काट के तैयार कर लिया। तो बस सारी बिस्किट झटपट से बन गई और इसी तरह से हम बाकी की भी बना के तैयार कर लेते हैं। कुछ भी सामान आपको ज़्यादा नहीं चाहिए इन बिस्किट को बनाने के लिए। और सबसे अच्छी बात है आप इन बिस्किट को स्टोर भी कर सकते हैं, जब भी कभी बच्चों का कुछ हटके खाने का दिल करे तो आप उन्हें दे सकते हैं।
तो यहाँ पर देखें, तेल को हमें सोता हुआ तेल चाहिए। यहाँ पे देखें, बिल्कुल सोता हुआ तेल है। ऐसा नहीं है खूब ये उबलता हुआ तेल है। इस तरह का जब तेल हो तब इन्हें डाल देंगे और बढ़िया तरीके से धीमी आंच में इन्हें सेकेंगे। जब आप धीमी आंच में इन्हें सेकेंगे ना तो ये बहुत ही क्रंची बढ़िया बनके तैयार होंगी। अगर आपने इन्हें तेज़ आंच में सेका तो ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेंगी। तो बस इस बात का हम ध्यान रखेंगे और कलर चेंज होने तक इन्हें सेक कर तैयार करेंगे। अब ये गुड़ के हैं तो ये बहुत ही जल्दी कलर इनका चेंज हो जाएगा। लेकिन जब आप धीमी आंच में बढ़िया से इन्हें सेकेंगे तो ये अंदर से अच्छे से सिक जाएंगी और क्रिस्पी भी हो जाएंगी। मेरे यहाँ बहुत ही क्रंची सी चीज़ें खाते हैं तो मैंने बहुत ही डार्क कलर आने तक इन्हें सेका है। और ये देखें, एकदम परफेक्ट बढ़िया हमारी बिस्किट बन गई है। और बस इसे निकाल कर अब हमें ठंडा करना है। तो मैंने डाल दिया इसे प्लेट पे। अब प्लेट पे तो मैंने डाल दिया इसे ठंडा करने के लिए और ये जल्दी से ठंडी भी हो जाएंगी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि ये बिस्किट जो है ना मज़ेदार सी बन के तैयार हो गई है और इतनी ज़्यादा बढ़िया बनी है। देखें, मैं इसे तोड़ के दिखा रही हूँ, एकदम क्रिस्पी, हाथ से इस तरह से मसलेंगे तो एकदम चूरा हो जाएंगी। और जब बच्चे खाएंगे ना तो एक के बाद एक मांगते रहेंगे और ये बिस्किट एक से दो दिन तक से ज़्यादा नहीं चलने वाली। तो यहाँ पे अब मैंने क्या किया, यहाँ पे दो कप आटा लिया और एक से दो चम्मच के करीब तेल डाला। पुआ हम थोड़े से खस्ता बनाएंगे, इसलिए मैंने थोड़ा सा तेल ऐड किया है। तेल बहुत ज़्यादा नहीं लगता है पुआ में, बस हल्का सा ही लगता है। और जो गुड़ का पानी था उसी से मैंने इसका डो लगाकर तैयार कर लिया है। तो जब भी कभी आपको मीठे पुआ खाने का मन करे तो आप इन पुओं को बना सकते हैं। लेकिन मैंने आज ये अपने व्रत के लिए पुआ बनाए हैं। तो इस तरह से मैंने पुआ बनाए थे, तो मैंने सोचा क्यों ना आप सबसे को भी ये वीडियो शेयर कर दूं, इसलिए मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड किया। और देखें, बहुत ही बढ़िया यहाँ पे पुआ बनके तैयार होते हैं। मेरी बेटी को दही के साथ ये पुआ खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। वो हमेशा इंतज़ार करती है ये पुआ खाने के लिए। तो यहाँ पे देखें, झटपट से हमारे जो पुआ हैं वो रेडी हो गए हैं, एकदम परफेक्ट बढ़िया बने हैं। अगर आप इनके किनारों पर थोड़ा सा इस तरह से गुठाई कर लेते हैं ना, मतलब गूँथ लेते हैं ना, तो और भी ज़्यादा क्रंची हो जाते हैं। तो इन्हें जो पुआ है ना, इनको बस बेल कर तैयार किया और इस तरह से मैंने गोट के तैयार कर लिया। बढ़िया तरीके से ये गुट गए हैं। और अगर आपको ये <laughs> डिज़ाइन नहीं बनती है तो आप प्लेन भी बना सकते हो, ऐसा नहीं है कि प्लेन नहीं बना सकते हो। अब बस आती है इनको तलने की बारी। तेल गरम करिए और बढ़िया तरीके से सेक लीजिए। अगर आपको क्रिस्पी पसंद है तो धीमी आंच में सेक लीजिए, अगर आपको सॉफ्ट पसंद है तो मीडियम आंच में तल लीजिए।
तो मेरे यहाँ तो हल्के से क्रंची से पसंद है तो मैंने धीमी आंच कर ली है और इन्हें बढ़िया तरीके से सेक के तैयार किया है। और जब इनका एकदम परफेक्ट बढ़िया सा कलर आ गया है तो मैंने इन्हें प्लेट पर निकाल दिए हैं। ऐसे शानदार पुए आपने पहले कभी नहीं खाए होंगे। गुड़ के हैं, एकदम सौंधे सौंधे बढ़िया बने हैं। आप इन्हें दही से ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ आप सबको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। और ये देखें, बढ़िया से मेरे पुए कितने शानदार बने हैं। अब मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ कितने मज़ेदार और बढ़िया लगे हैं। देखते ही इनका आ, मतलब खाने का मन करने लगेगा आपका। और सबसे अच्छी बात है घर के ही सामान से बने हैं तो आप इनको तुरंत ट्राई कर सकते हैं। मतलब अभी जा सकते हैं किचन में।